सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, तो जिस चीज का आपको था इंतजार मैं लेके आ गया हूं आपके साथ, that is the revision of SA 800 की सीरीज। सबसे पहले इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SA 800। एंड एक बात याद रखना, ये सीरीज थोड़ी स्पेशल है। This is the lucky series. Sir lucky series क्यों? देखो, मैंने जो अपना फर्स्ट बेबी शो जीता था ना, वो एट्थ ऑफ फरवरी को जीता था। My birth date is 26 June और CA final में आई all India rank 8। So this series is very special, तभी इसको बोला जाता है स्पेशलाइज्ड एरियाज। अगर आप अपने स्टडी मटेरियल में भी देखोगे तो चैप्टर की जो हेडिंग है उसका नाम क्या है सर? Specialised areas. एंड इसी स्पेशलाइज्ड एरियाज में हम स्टार्ट कर रहे हैं SA 800 के साथ। सर SA 800 क्या कहता है? सबसे पहले तो भाई साहब इसमें स्पेशल क्या है? मैंने कहा स्पेशल है वो लोग जिनके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बने हैं। स्पेशल है वो लोग जिनके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बने हैं, यानी अभी आप एज अ ऑडिटर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट करोगे, these financial statements are not available for general use. ये जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं है, these are special purpose financial statement. तो इसको कहते हैं audit of the financial statement जो बने हैं as per the special purpose framework. अब कई बच्चे सोचेंगे सर ये स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क क्या होता है? तो आप सबको पता है, देखो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क होता है, हाँ सर। तो जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क कुछ स्पेसिफिक यूजर्स के लिए बना है, ये आम लोगों के लिए नहीं बना, मैंगो पीपल के लिए नहीं बना, स्पेसिफिक यूजर्स के लिए बना है, इसको कहते हैं स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क। जैसे नॉर्मल एफआरएफ होता है, फेयर प्रेजेंटेशन और कंप्लायंस, ये भी वैसे ही होता है फेयर प्रेजेंटेशन और कंप्लायंस। अब सर ये स्पेशल लोग कौन है? मैंने कहा तीन लोग हैं। इन तीन लोगों को मैं प्यार से बोलता हूं सी आर सी टर टर टर, सी आर सी टर टर टर। आईसीएआई ने तीन एग्जांपल दे रखे हैं, और भी एग्जांपल्स हो सकते हैं, but exam point of view से आपने ये तीन याद रखने हैं। सर इनका क्या मतलब है? मैंने कहा सबसे पहले एंटिटी के क्रेडिटर्स। हो सकता है एंटिटी के क्रेडिटर्स कहें कि हम आपको गुड्स क्रेडिट पे दें, उससे पहले हम जानना चाहते हैं आपकी वर्किंग कैपिटल पोजीशन कैसी है, कैश फ्लो पोजीशन कैसी है, तो वो चाहते हैं आप अपने अकाउंट्स एक बार कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में बनाओ। सर हम तो अक्रूअल बेसिस फॉलो करते हैं। देखो अक्रूअल बेसिस सबके लिए, जब आप स्पेशली क्रेडिटर्स के लिए बना रहे हो तो आपको cash basis of accounting follow करनी है। तो पहला एग्जांपल जो आईसीएआई देता है वो कहता है क्रेडिटर्स के लिए आपने फॉलो करी cash basis of accounting for preparing the financial statement. इसी तरह अगर आपका कोई रेगुलेटर है, आपका कोई लॉज एंड रेगुलेशन में कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी है, सर रेगुलेटरी अथॉरिटी मतलब आप एक लिस्टेड कंपनी हो, आपका रेगुलेटर कौन है? सेबी। सेबी कहता है कि हमको आपके फाइनेंशियल एक पर्टिकुलर फ्रेमवर्क के हिसाब से चाहिए, तो रेगुलेटर आ जाएगा। इसी तरह आपका कोई कॉन्ट्रैक्टर है, सर कॉन्ट्रैक्टर मतलब आप किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, एग्रीमेंट कर रहे हो, किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट है? मैंने कहा डेट एग्रीमेंट है, बोरोइंग एग्रीमेंट है। क्योंकि अब आप सामने वाले से पैसे ले रहे हो तो जैसे वो चाहेगा वैसे आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना के देने पड़ेंगे।
तो ये तीन एग्जाम्पल आईसीआई आपको देके चलता है। यही तीन एग्जाम्पल मैंने भी आपको बुक में दे रखे हैं। Examples of special purpose framework, इसी के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा आपको स्टडी मटेरियल के बैक क्वेश्चन में और हमारे क्वेश्चन बैंक में। तो पहला क्या कहता है sir, cash receipts and disbursement basis of accounting. Simple बोलो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग किसके लिए? क्रेडिटर के लिए। इसी तरह फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रोविजंस किसके लिए? फॉर अ रेगुलेटर और फॉर अ कॉन्ट्रैक्टर। तो प्यार से बोलेंगे सारे बच्चे सी आर सी, टर टर टर, क्रेडिटर रेगुलेटर कॉन्ट्रैक्टर। एक और बार, क्रेडिटर रेगुलेटर कॉन्ट्रैक्टर। क्या ये पहला पॉइंट क्लियर है? हाँ। तो इस चैप्टर में तीन से चार चीजें ये जो इंपॉर्टेंट है, पहली चीज हो गई। अब आ जाओ सर, बेसिक्स तो समझ आ गए, बेसिक्स तो समझ आ गए। यहां जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनेंगे वो जनरल पर्पस फ्रेमवर्क के हिसाब से नहीं बनेंगे, स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क के हिसाब से बनेंगे। ऑडिट भी वैसे ही होगा जैसे, जैसे सारे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग में होता था। अब इस ऐसे को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। सर क्या क्या? सबसे पहले क्या चीजें आप कंसीडर करोगे जब आप इस तरह की एंगेजमेंट को एक्सेप्ट कर रहे हो, ठीक है सर। एक्सेप्ट करने के बाद जब आप इसको प्लान और परफॉर्म करोगे as per the standards on auditing, तो इसके अंदर क्या स्पेशल बातें रहेंगी उसकी बात करेंगे। एंड लास्ट में reporting part which is very very easy, ठीक है सर। सबसे पहले सर आते हैं एक्सेप्टिंग द एंगेजमेंट। मुझे बताओ, जब आपने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग पढ़े तो कौन सा ऐसे था जिसमें एंगेजमेंट एक्सेप्ट करने की बात होती है, एंगेजमेंट के एग्रीमेंट की बात होती है? सर एक्सेप्टेंस होती थी ऐसे 220 में, और जो एंगेजमेंट एग्री होता था, एग्रीमेंट बनता था, वो ऐसे 210 में बनता था। तो यहां पे, यहां पे सबसे पहले तो आपने देखना है एप्लीकेबिलिटी ऑफ एफआरएफ, क्या जो एफआरएफ है वो आपको एक्सेप्टेबल है कि नहीं। ये एक्सेप्टेबिलिटी किस पे डिपेंड करेगी? ऐसे 210 के जो हम फैक्टर्स पढ़ते थे, क्या फैक्टर्स थे? I am sure आप भूल गए होंगे कई सारे बच्चे, डोंट वरी, अभी हम रिवाइज करके चलेंगे। ये कहता है कि हमको मीट करनी है। मुझे बताओ एफआरएफ की जो एक्सेप्टेबिलिटी है आपको कैसे पता लगेगा एफआरएफ एक्सेप्टेबल है कि नहीं? एक्सेप्टेबल किसके लिए होना चाहिए सर? हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं कुछ स्पेसिफिक यूजर्स के लिए। ये स्पेसिफिक यूजर्स कौन है? सीआरसी, टर टर टर, क्रेडिटर, रेगुलेटर, कॉन्ट्रैक्टर। तो अगर आप इन स्पेसिफिक यूजर्स की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन नीड्स को मीट कर रहे हो तो क्या मैं बोल दूं एफआरएफ एक्सेप्टेबल है? हाँ सर। अब एक बात बताओ, क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है जहां से मैं ये एक्सेप्टेबल एफआरएफ चुनूं? तो आईसीएआई कहता है तीन ऑप्शंस अवेलेबल है, बस ध्यान से समझ लो क्या क्या। ये कहता है कोई स्टैंडर्ड सेटिंग ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है जैसे कि आईसीएआई, जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो कहां बनते हैं? आईसीएआई के अंदर बनते हैं, ठीक है सर। इसी तरह कोई लॉज एंड रेगुलेशंस हो सकते हैं जो आपको स्टैंडर्ड्स प्रिस्क्राइब करके दे दे। फॉर एग्जांपल कंपनीज एक्ट 2013, वो आपको बताता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और इंड एएस के बारे में। इसी तरह आपका कोई कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है जो आपको गाइड कर दे कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहां से बनाने हैं। तो आपका जो एफआरएफ है वो कहां कहां से आ सकता है? बोलो तीन जगहों से। एक तो standard setting organisation like ICAI, एक आ सकता है किसी लॉ और रेगुलेशन के अंदर से जैसे कंपनीज एक्ट हमको एएस और इंड एएस का ज्ञान देता है, and third and the most important is a contract. इन तीनों जगहों से आ सकता है, ठीक है सर। अच्छा एक बात बताओ, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि जो स्टैंडर्ड्स आईसीएआई बताए जो स्टैंडर्ड कंपनीज एक्ट बताए इनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट आ जाए, हाँ सर ऐसा हो सकता है इनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट आ जाए, तो अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है तो deal as per SA 210। Sir 210 में कैसे डील करते हैं? मैंने कहा इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये आपके कोर्स का पार्ट नहीं है। बस आपके कोर्स में इतना लिखा है कि अगर दोनों में कॉन्फ्लिक्ट हो तो एज पर SA 210 डील कर लेना, ठीक है सर। तो अभी तक हमने क्या सीखा, इधर देखो, हम इंगेजमेंट एक्सेप्ट कब करेंगे? जब एफआरएफ एक्सेप्टेबल होगा। एफआरएफ एक्सेप्टेबल होगा कि नहीं, ये SA 210 की फील्ड में चलना है। अब ये किसके लिए एक्सेप्टेबल होना चाहिए sir? This should be acceptable for the specific user जिसके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन रहे हैं। अब आ जाओ सर, एक्सेप्टेबिलिटी के लिए आपके एफआरएफ में क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। इसको कहते हैं एट्रीब्यूट्स। इसको क्या कहते हैं? एट्रीब्यूट्स। अब जल्दी से बताओ क्या-क्या एट्रीब्यूट्स होने चाहिए। ये वही एट्रीब्यूट्स है जो मैंने आपको SA 210 में पढ़ाए थे। सबसे पहले देखेंगे नेचर, दो चीजों की, nature of the entity, nature of the financial statement. Entity की नेचर का क्या मतलब है? मैंने कहा अगर कोई प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है तो उसका एफआरएफ अलग होता है, कोई नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है तो उसका एफआरएफ अलग होता है, income expenditure account, receipt and payment account. तो आपने देखी नेचर ऑफ द एंटिटी। इसी तरह आप देखोगे nature of the financial statement, यानी आपके जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये complete set of financial statement है, मतलब PNL, balance sheet, cash flow statement, notes to accounts, या सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है like only a cash flow statement. तो दो चीजों की नेचर देखी, एंटिटी की नेचर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की नेचर। अब देखो पर्पस। सर पर्पस का क्या मतलब है? ये जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट है या स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये भी SA 210 सिखाता है। एंड लास्ट में आप देखोगे laws and regulation. Laws and regulations का क्या मतलब है आपको पता होगा। अगर आज की डेट में कोई लिस्टेड एंटिटी है तो as per the companies act, as per the SEBI rules, उसको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंड एएस के हिसाब से बनाने हैं। तो जैसा लॉज एंड रेगुलेशन कहता है वैसा वैसा आपको करके चलना पड़ेगा। तो ये कहता है इन एट्रीब्यूट्स को आप यूज कर सकते हो in deciding whether the FRF is acceptable और नॉट। अब इन एट्रीब्यूट्स को कैसे यूज करना है, this is a matter of professional judgement. क्या यहां तक बेसिक बेसिक बातें समझ आ रही हैं? हाँ सर समझ आ रही हैं। अब एक बात बताओ, सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, बहुत थ्योरेटिकल बातें हो गई। अब एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज एक एंटिटी बिक रही है, ये बिक रही है एंटिटी, ठीक है सर। जब एंटिटी बिक रही है तो क्या इसकी वैल्यूएशन होगी? हाँ, आपने एएफएम में सीखा ही है कि वैल्यूएशन होती है। क्या कोई नेट एसेट्स मेथड सीखा है? हाँ सर, नेट एसेट्स मेथड सीखा है, that is assets minus liability. अब मान लो जिस इंसान को मैं एंटिटी बेच रहा हूं उसने कहा कि आप अपने डेटर्स की वैल्यूएशन कैसे करेंगे, gross debtors minus provision is equal to value of the debtor. उसने कहा जब आप प्रोविजन बनाओ ना तो याद रखना जो भी डेटर्स तीन महीने से ज्यादा पुराने हैं, जो भी डेटर्स तीन महीने से ज्यादा पुराने हैं उस पे आप हंड्रेड परसेंट प्रोविजन बनाओगे। क्या ऐसा रियल लाइफ में होता है? क्या ऐसा रियल लाइफ में होता है? क्या ऐसा जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होता है? The answer is no, the answer is no. ऐसा जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में नहीं होता। ये ओवर प्रूडेंट है। This is something which is over prudent, this is not neutral, this is not neutral as compare to the general purpose framework. यहां आपके चैप्टर का SA 800 का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो जाता है। यहां SA 800 का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो जाता है। जल्दी से इधर देखो, सबसे पहले पार्ट में शुभम सर ने क्या कहा था, मैं क्या सिखाऊंगा, considerations when accepting such assignment. जल्दी से बताओ असाइनमेंट कब एक्सेप्ट करोगे? जब एफआरएफ एक्सेप्टेबल होगा। जब हमको एफआरएफ एक्सेप्टेबल होगा तब एक्सेप्ट करेंगे। अब मुझे बस थोड़ा सा ना ज्ञान बता दो, ये एफआरएफ आता कहां से है? सर ये एफआरएफ आता है standard setting organisation like ICAI, ठीक है। इन बातों को बस आप रीड कर लेना। या ये कहां से आएगा? मैंने कहा लॉज एंड रेगुलेशन जैसे कि कंपनीज एक्ट 2013, ठीक है सर। या तीसरा मैंने और क्या बताया था सर, ये किसी कॉन्ट्रैक्ट से भी आ सकता है। अब मैंने आपको क्या बोला था सर, कभी कभार ऐसा हो सकता है कि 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 देयर कैन बी कॉन्फ्लिक्ट। बताओ कॉन्फ्लिक्ट किसके बीच में, आईसीआई और laws and regulation. There can be conflict between the financial reporting standards and the laws and regulation. जब भी ऐसा होगा इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट, तो आपको SA 210 के एक्शंस के हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है सर। अब एक बात बताओ सर, हमें क्या-क्या एट्रीब्यूट्स देखने हैं? तो ये कहता है आपने देखना है कि फ्रेमवर्क में वही एट्रीब्यूट्स होने चाहिए जो SA 210 ने बताए। बताओ क्या-क्या एट्रीब्यूट्स बताए थे, इधर देखो क्या-क्या एट्रीब्यूट्स बताए थे सर, आपने पांच एट्रीब्यूट्स बताए थे। हमें कहीं ना कहीं देखना है नेचर ऑफ द एंटिटी कि ये, अ, नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, उस हिसाब से एफआरएफ होगा। फिर आपने देखना था nature of the financial statement, complete set है या सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। नेचर हो गया। अब देखो पर्पस, पर्पस किसका, purpose of the financial statement, general purpose है, special purpose, and last point was laws and regulation. जैसा लॉज एंड रेगुलेशन कहेंगे वैसा एफआरएफ उठाएंगे। ये बेसिक बेसिक बातें बस आपने समझ के चलनी है, ठीक है सर। इसके बाद ये वही एग्जाम्पल दे रखा है जो मैंने आपको बताया था। कई बार फेयर वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए नेट एसेट्स की on the date of sale, तो हो सकता है आपका जो सेलर है और जो परचेजर है वो बोले हमें अलाउंसेस यानी provision for doubtful debts on uncollectible account receivable, ये हमें काफी प्रूडेंट बनाने हैं, ये हमें काफी प्रूडेंट बनाने हैं। तो this is considered to be not neutral when compared with the general purpose framework. तो यही एग्जांपल मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि अगर आप ज्यादा प्रोविजन बना रहे हो तो इसको न्यूट्रल नहीं माना जाएगा as compare to the general purpose framework. क्या यहां तक सारी बातें समझ में आ रही है, नहीं आ रही है? आ गई है सर। अब आ जाओ next part, and this is again the most important part. मैंने अभी तक आपको याद करने के लिए क्या बोला सर, आपने याद करने के लिए बोला सबसे पहले तो ये याद रखना है, ठीक है। दूसरी चीज जो आपको इसमें याद रख के रख चलनी है वो है standards on auditing. What will be the role of standards on auditing, यानी considerations when planning and performing such audit. तो सबसे पहले इधर देखो, ये कहता है आपने अपना ऑडिट एज पर स्टैंडर्ड्स ही करना है। जैसे आप अपने बाकी ऑडिट्स करते हो as per standards on auditing, ये भी audit as per standards on auditing होगा। और सारे एसए का राजा कौन है? एसए 200 उइया कासा। एसए 200 उइया कासा यानी overall objectives of independent auditor and conduct of audit as per the standards on auditing. SA 200 क्या कहता है सर? आपने कंप्लाई करना है हर चीज के साथ, all the relevant applicable standards on auditing, ठीक है, plus all the relevant ethical requirements यानी confidentiality, objectivity, integrity, professional competence, due care, professional behaviour, सबके साथ कंप्लाई करके चलो, ठीक है सर, और इंडिपेंडेंट रहना। मैंने कहा वेरी गुड। ये कहता है आपने हर उस एसए के साथ कंप्लाई करना है जो आपके लिए एप्लीकेबल है। मैंने कहा very good, unless the SA is irrelevant और द रिक्वायरमेंट इज इरेलीवेंट। कई बार ऐसा होता है हम नॉर्मल ऑडिट प्रोसीजर नहीं कर पाते, कई बार ऐसा होता है हम नॉर्मल ऑडिट प्रोसीजर नहीं कर पाते तो ऑल्टरनेट ऑडिट प्रोसीजर करते हैं। सो इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस जब आप नॉर्मल ऑडिट प्रोसीजर ना कर पाओ तो ऑल्टरनेट ऑडिट प्रोसीजर करके चलना। क्या यहां पे मैंने आपको कुछ नया बताया? नहीं, जो बातें बेसिक्स हमने पहले से सीख रखी है उनको रिवाइज करा दिया। अब आती है सर स्पेशलिटी तीन आइटम्स की। बताओ ये तीन आइटम्स क्या हैं? 320, 260, 700। कम ऑन, 320, 260, 700। चैप्टर खत्म होने वाला है, फटाफट फोकस कर लो बाबू, ठीक है सर। 320 में हम बात करते हैं मटीरियलिटी की। सबसे पहले सर एक बात बताओ, यहां जो मटीरियलिटी निकलती है वो मटीरियलिटी का मतलब क्या होता है? मैं तो कहता हूं फालतू में गई, भाड़ में गई सारी बातें। इधर देखो, मटीरियलिटी का मतलब क्या होता है sir? When is the information considered to be material? आज मैं सीए इंटर के बच्चे को बुलाऊंगा ना, वो भी बता देगा, अब तुमको बताना पड़ेगा। बोलो sir, information is considered to be material. हाँ, पूरी डेफिनेशन बोलो, इंटरव्यू में बैठोगे तुम, सामने बैठा होगा हीरो, सवाल पूछेगा तुमसे, लाखों का नौकरी का वो है सवाल, जवाब दो, मटीरियलिटी क्या होती है? When is the information considered to be material? Sir, information is considered to be material when it can influence the economic decision of the user of the financial statement. मैंने कहा वेरी गुड, यानी तुम कहना चाहते हो मटेरियल वो इंफॉर्मेशन है जिससे कहीं ना कहीं मेरा इकोनॉमिक डिसीजन, जो भी मैं एंटिटी को लेके लेना चाहता हूँ, सपोज मैं एंटिटी के शेयर्स में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ या नहीं करना चाहता, वो अफेक्ट हो सकता है। वेरी गुड। अब मुझे बताओ, क्या तुमको समझ आ रहा है मैं किस डायरेक्शन में ले जा रहा हूं? हाँ सर समझ रहे हैं। कहीं ना कहीं यूजर को ध्यान में रख के मटीरियलिटी बनाई जाती है। तो अब मुझे बताओ, हम स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क की बात करें तो क्या हम जनरल यूजर्स की बात करेंगे या स्पेसिफिक यूजर्स की? Will we talk about the general users और स्पेसिफिक यूजर्स? Sir specific user. तो देखो क्या कहता है, जब भी आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट जनरली ऑडिट करते हो तो आप क्या कंसीडर करते हो? Common financial information needs of the user. But जब बात होती है एसपीएफएस, एसपीएफएस का क्या मतलब है? Special purpose financial statement. General purpose financial statement is GPFS, special purpose financial statement is SPFS. Very good sir. जब एसपीएफएस होगा तो हम किसकी इंफॉर्मेशन नीड्स कंसीडर करेंगे? उन स्पेसिफिक यूजर्स की, उन इंटेंडेड यूजर्स की जिनके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं। फॉर एग्जांपल सीआरसी, टर टर टर, सीआरसी, टर टर टर, क्रेडिटर, रेगुलेटर और कॉन्ट्रैक्टर, जो उनकी नीड्स है उनको ध्यान में रख के हम मटीरियलिटी बनाएंगे। अब इन्होंने इसमें एक मसालेदार बात डाली, क्या?
हो सकता है कंपनी जो है और जो इंटेंडेड पार्टी है ये दोनों अपने बीच में एक एग्रीमेंट कर ले जिसमें मैनेजमेंट बोले कि इस पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड के नीचे गलती होगी, इस पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड के नीचे गलती होगी तो हम ठीक नहीं करेंगे। हो सकता है मैनेजमेंट बोल दे इस पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड के नीचे गलती होगी तो हम ठीक नहीं करेंगे, और ये बात उसने इंटेंडेड यूजर से एग्री कर रखी है। क्या इस बात से फर्क पड़ता है एसए 320 में आप क्या मटेरियलिटी निकालोगे? The answer is no. जब मैंने आपको एसए 320 पढ़ाया तो मैंने ऐसी कोई फालतू बात की ही नहीं थी कि आपको मैनेजमेंट और इंटेंडेड यूजर के एग्रीमेंट को देख के मटेरियलिटी पे कोई फर्क पड़ता है। तो देखो क्या कहता है, in case of SPFS management can agree with the intended user कि भाई इस थ्रेशोल्ड के नीचे जो भी गलती मिलेगी हम उसको ठीक नहीं करेंगे। बट क्या इसका यह मतलब है हम 320 के हिसाब से मटेरियलिटी ना निकाले? ना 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 ना, निकालनी पड़ेगी। This doesn't relieve the auditor from determining the materiality as per 320। जैसे वो पहले निकालता है वैसे अभी निकाल के चलेगा। क्या ये बेसिक बात समझ आई मटेरियलिटी की? हाँ। तो मैंने कहा मटेरियलिटी में स्पेशल क्या था? जनरल यूजर्स नहीं, इंटेंडेड यूजर। प्लस अगर मैनेजमेंट और यूजर के बीच में कोई एग्रीमेंट है कि इससे बिलो हम गलती ठीक नहीं करेंगे, उससे फर्क नहीं पड़ता, 320 की मटेरियलिटी निकाल के चलो। पहली बात तो सीख गए सर। दूसरी चीज मेरे को क्या सिखानी थी? टीसीडब्ल्यूजी। दूसरी चीज मेरे को दिखानी थी टीसीडब्ल्यूजी, कम्युनिकेशन विद टीसीडब्ल्यूजी। इधर देखो, क्या मुझे टीसीडब्ल्यूजी से कम्युनिकेट करना पड़ता है? हाँ, एसए 260 में हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, कहीं ना कहीं टू वे कम्युनिकेशन होनी चाहिए, कंस्ट्रक्टिव रिलेशनशिप बननी चाहिए। बट अब एक बात बताओ, क्या आपके जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बन रहे हैं उनका बनने का तरीका और स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनने का तरीका अलग-अलग है? हाँ, क्योंकि दोनों का एफआरएफ अलग है। इसका FRF is the general purpose framework, इसका is the special purpose framework. क्योंकि दोनों का बनावट अलग है तो मुझे एक बात बताओ, टीसीडब्ल्यूजी कौन होता है? जो ओवरसी करता है, जो ओवरसी करता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रोसेस। तो एक बात बताओ, जब इनके प्रोसेस अलग-अलग है तो क्या इन दोनों का टीसीडब्ल्यूजी अलग-अलग हो सकता है? फील की बात है, फील से जवाब दो। अगर इनके प्रोसेसेस अलग है, जनरल का प्रोसेस अलग, स्पेशल का अलग, तो क्या इनको ओवरसी करने वाला टीसीडब्ल्यूजी अलग हो सकता है? द आंसर इज यस, अलग हो सकता है। तो जब आप कम्युनिकेट करोगे स्पेशल पर्पस के लिए तो आप डिफरेंट टीसीडब्ल्यूजी से कम्युनिकेट कर सकते हो। सर क्या बात बोल रहे हो? मैंने कहा हाँ, यही लिखा है। एसए 260 आपको क्या कहता था पहले ये समझते हैं। To communicate with the persons in the governance structure, sometimes TCWGs are also involved in managing the entity. ठीक है सर, तो उस हिसाब से फिर आप उनसे एक बार ऑलरेडी बात कर चुके हो। अब जो मसालेदार बात है वो आती है, अब देखो, when the complete set of general purpose financial statement is also prepared by the entity, those responsible for the oversight of SPFS may not be the same as the TCWG of GPFS. हो सकता है SPFS के TCWG और GPFS के TCWG अलग-अलग हो, तो उनसे अलग-अलग बातें करना। क्या ये बेसिक बात समझ आ रही है? हाँ सर, ये तो बड़ी मजेदार बात है। मैं तो कह रहा हूं फील से पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे। And last point is SA 700।
सर एस ए 700 क्या है? मैंने कहा बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, डिट्टो सेम है। जैसे एस ए 700 के सारे एलिमेंट्स ऑफ ऑडिट रिपोर्ट आते थे कि आप टाइटल लिखते थे इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट, फिर आप लिखते थे हमारा ऑडिट ओपिनियन क्या है, फिर आप लिखते थे ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके बाद आपका सिग्नेचर, आपका प्लेस, आपकी लास्ट में जितनी भी चीजें आ जाती थी, वैसे ही इसमें भी आएगा, यूडिन वुडिन इसमें भी आएगा, सेम टू सेम रहेगा। बस इसमें आपने एक स्पेशल बात ध्यान रखनी है जो यहां लिखी है, ठीक है। उससे पहले यहां पे इन्होंने एक बात लिखी है कि आपको अपना एफआरएफ डिस्क्राइब करना पड़ेगा। तो बेसिकली आपको बताना पड़ेगा कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने वो किस हिसाब से बने हैं, क्या वो आपने एज पर कॉन्ट्रैक्ट बनाए हैं, या आपके पास अगर मैनेजमेंट बहुत सारे एफआरएफ्स अवेलेबल थे, बहुत सारे एफआरएफ्स अवेलेबल थे और आपको चॉइस करनी थी, तो जो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें ये बात भी आएगी कि उसको चॉइस करनी थी। तो ये वाला जो पार्ट है, मेरी बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, इसको प्लीज रीड कर लेना, from application point of view, from case study point of view may be helpful. अब एक बात समझना, देखो क्या है सर, यूजर को कैसे पता लगेगा, यूजर को कैसे पता लगेगा ये जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट रिपोर्ट है या स्पेशल पर्पस? आपको इसके लिए पैरा डालना पड़ेगा, आपको यूजर को अलर्ट करना पड़ेगा कि भाई ये तेरे लिए नहीं है, भाई ये तेरे लिए नहीं है, ये मैंने किसी क्रेडिटर के लिए बनाई है, ये मैंने किसी रेगुलेटर के लिए बनाई है, या ये मैंने किसी कॉन्ट्रैक्टर के लिए बनाई है। तो देखो क्या कहता है, जो स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कहीं ना कहीं किसी और पर्पस के लिए यूज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो आपका रेगुलेटर है, एग्जाम्पल सेबी, वो कह दे कि भाई इसको तो आपने पब्लिकली अवेलेबल करना है अपनी वेबसाइट पे, तो दोस्त एज अ ऑडिटर आपने लोगों को अलर्ट करना है, आपने लोगों को अलर्ट करना है कि ये financial statement as per special purpose framework के लिए बने हैं, एंड क्योंकि स्पेशल पर्पस है तो ये किसी और पर्पस के लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि ये स्पेशल पर्पस है तो किसी और पर्पस के लिए सूटेबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कई बार ऐसा होता है ना, घर में जो खाना बनता है वो किसी ऐसे पर्सन के लिए बनता है जो बीमार है, हाँ, तो खाने के साथ वो लिख देते ना कि this is not suitable, this is not suitable for healthy people, this is for बीमार ओनली। तो याद रखना आप इसमें क्या बोलोगे, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्पेशल पर्पस के लिए बने, ये खाना इसके लिए बना है, ये किसी और के लिए सूटेबल नहीं है। क्या ये बेसिक फील समझ आ रही है? हाँ सर समझ गए। अब लास्ट में आप इसी के लिए एक पैरा डाल देते हो, restriction on distribution and use. तो देखो क्या कहता है, कहीं ना कहीं लोगों को अलर्ट करने के लिए आप एक पैरा डाल दो, आप एक पैरा डाल दो इन एडिशन टू अलर्ट, आप डाल दो एक पैरा जिसमें आप लिख दो it is intended solely for the specific user, जो भी वो इंटेंडेड यूजर है, सी आर सी टर टर टर, क्रेडिटर, रेगुलेटर, कॉन्ट्रैक्टर, उसका नाम लिख दो और लिख दो कि this can be achieved by restricting the distribution. उसमें आप एक पैरा डालोगे जिसमें आप बोलोगे कि this is intended solely for this user and इसको आप आगे डिस्ट्रीब्यूट मत करो। सर क्या आप हमको दिखा सकते हो एक रिपोर्ट में कैसे आता है? तो मैंने आपको कहा था ना, देखो ऐसे 700 की जैसे इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट होती है वैसे ही है। अब बताओ ये किस स्पेशल यूजर के लिए बनाई गई है? सर ये बनाई गई है for the board of directors of the holding company. जो होल्डिंग कंपनी थी उसके लिए कहीं ना कहीं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए बनाई गई है for the purpose of consolidation. ठीक है, अगर आपको पता रहेगा, मैं थोड़ा सा एक लेवल आगे जा रहा हूं, चलेगा? चलेगा सर। अगर आपको पता रहेगा कंसोलिडेशन करने के लिए ना, जो होल्डिंग कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं और सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, ये दोनों अलाइंड होने चाहिए, ये दोनों सेम एफआरएफ के हिसाब से होने चाहिए। अगर सेम एफआरएफ के हिसाब से होंगे तभी आप इनको जोड़ सकते हो। तो कई बार सब्सिडरी को होल्डिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ होल्डिंग के साथ कंसोलिडेशन करने के लिए इसी स्पेशल पर्पस के लिए अलग से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ते हैं। तो आपको अगर पता होगा कोई सब्सिडरी अगर एएस में बना रही है तो होल्डिंग के साथ कंसोलिडेट करने के लिए उसको इंड एएस पे जाना पड़ता है। तो this is the special purpose जिसके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने थे, जो मैं आपके लिए प्रैक्टिकली लाया हूं। ठीक है सर। अब अगर आप देखो ओपिनियन वैसा का वैसा ही है, बेसिस ऑफ ओपिनियन वैसा का वैसे ही है कि हमने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग करे वो सारी बातें इसमें लिखी हैं। लास्ट में जैसा मैंने आपको कहा था कि आपको एक पैरा डालना पड़ेगा, रिस्ट्रिक्शन ऑन डिस्ट्रीब्यूशन और यूज। तो इसमें आप सबसे पहले क्या बोलोगे, these are intended only for the special user, not for the other users, not for, not suitable for any other purpose. ठीक है, ये बात आपने लिख दी। ठीक है, प्लस आपने कहीं ना कहीं हेडिंग डाल दी कि बाकी लोग इसको यूज ना करें, बाकी लोग इसको यूज ना करें, हम इसका डिस्ट्रीब्यूशन रिस्ट्रिक्ट करते हैं। तो आपने यहां पे लिखा intended solely for the company and the board of directors of the company. कोई भी बंदा अगर इसको यूज करता है अदर देन द कंपनी और the board of directors of the holding company and the subsidiary company, उनके अलावा हम किसी को भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो ये बेसिक सी बात आपने ध्यान में रख के चलनी है। क्लियर है? क्लियर है सर। अब जल्दी से फटाफट देखो, आईसीएआई ने दो क्वेश्चन दे रखे हैं आपके स्टडी मटेरियल में, उनको गो थ्रू कर लेते हैं। CA Lalita is the auditor of a company. She is also offered the professional work of the audit of financial statement prepared as per the loan agreement. मुझे बताओ लोन एग्रीमेंट क्या मैंने बोला था सीआरसी टर्टर में आ जाएगा, क्रेडिटर, रेगुलेटर, कॉन्ट्रैक्टर। तो this is a loan agreement और अ लोन कॉन्ट्रैक्ट। तो आप सीधा सीधा बोलोगे इसने एक्सेप्ट भी कर लिया और सोचा कि मैं अदर मैटर पैराग्राफ डाल के ये बात बता दूंगी, तो मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है। Approach of this CA Lalita is proper, ठीक है, एंड ये बात ये ओम पैरा में डाल सकती है, बेसिक बात समझ के चलना। अगला है sir CA Lakshmi, She has prepared a draft audit report for the financial statement of X Limited, prepared as per the financial reporting provisions of a contract. Again, ये financial reporting pro-, provisions जो general purpose framework के हिसाब से बने या special purpose framework? Sir, contract is a special purpose framework. ठीक है सर। तो ये कहता है कि besides she has also drawn the attention in the draft audit report to the note number A of the financial statement, जहां पे ये बेसिस ऑफ अकाउंटिंग लिखा है। प्लस ये चाहती है कि कहीं ना कहीं जो रिपोर्ट है मिसयूज्ड ना हो। तो मुझे बताओ क्या मैंने आपको मिसयूज अवॉइड करने के लिए बात बताई थी? हाँ, आप कहीं ना कहीं पैरा डाल सकते हो अलर्टिंग द यूजर्स की सर ये सिर्फ स्पेसिफिक यूजर्स के लिए है, सबके लिए नहीं है, not for any other purpose. Plus आप एक हेडिंग डाल दो restriction on distribution and use, and उसमें आप ये बात लिख सकते हो that it is intended only for the specific users. Clear है? क्लियर है सर। तो इसी तरह से इन्होंने पैरा डाल रखा है वी ड्रॉ द अटेंशन, जहां पे स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क के बारे में लिखा है, plus it may not be suitable for any other purpose, it is intended only for two companies जिनकी बात कर रखी है एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड। यहां आपकी पूरी की पूरी रिवीजन कंप्लीटली फिनिश होती है ऑफ SA 800। आई होप पूरा का पूरा एसए एंड टू एंड आपको क्लियर है। इसमें बस आपने तीन चीजों पे फोकस करके चलना है। एक तो ये alert and restriction on distribution and use, तीसरी चीज थी ये नॉर्मल एसेस प्लस तीन एसेस का तड़का, मटीरियलिटी, टीसीडब्ल्यूजी और SA 700। And the last thing is CRC टर टर टर, creditor, regulator, contractor. I hope you enjoyed this revision. देखो बहुत ही प्यारा चैप्टर है ये, जो 800 की सीरीज है इसमें से एक क्वेश्चन आना ही आना है 5 नंबर का। प्लीज इसको एकदम अच्छे से पूरी शिद्दत से एक बार वापस आप भी रिवाइज कर लीजिएगा और एक बार क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो मजा आ जाएगा। Thank you so much everyone and yes let's catch up in the next video. और हाँ, फेस पे स्माइल रखें क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे।